हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे 2018 से पहले सभी पूर्व सैनिकों के लिए एक अच्छी खबर है। 2018 से पहले जितने पूर्व सैनिक हैं जिन्होंने फाइनेंशियल के लिए अप्लाई किया था, उनके लिए एक बड़ी खुशखबरी है और सरकार ने इसी संदर्भ में एक नया आर्डर जारी किया है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे क्या ये नया आर्डर है और किस तरीके से सभी पूर्व सैनिकों के लिए इम्प्लीमेंट होगा। दोस्तों, अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, दो बातें, एक तो जो पूर्व सैनिकों को बेनिफिट मिलता है वो हर साल मिलता है, लेकिन 2018 से लेकर अभी तक जो है वो बेनिफिट नहीं मिला था, उसका जो है उसके ऊपर अपडेट है। इसके अलावा दोस्तों, जो बेनिफिट्स मिलते थे उसमें भी बढ़ोतरी की गई। ये बेनिफिट पहले भी मिलते थे लेकिन अब इसमें बढ़ोतरी की गई है। जैसे मैरिज ग्रांट इंक्रीज फ्रॉम सोलह हज़ार टू फिफ्टी थाउजेंड। पेन्यूरी ग्रांट जो है वो एक हज़ार से चार हज़ार, लगभग चार गुना बढ़ा दिया गया है। मैरिज ग्रांट लगभग जो है तीन गुना बढ़ा दिया गया है। डिसेबल्ड चिल्ड्रन ग्रांट जो है एक हज़ार से तीन हज़ार पर मंथ कर दिया गया। Mobility equipment to disabled E S M जो है वो एक लाख कर दिया गया है अप्रैल 2022 से। Orphan grant to the children of ex serviceman उसको एक हज़ार से तीन हज़ार कर दिया गया। और दोस्तों 320 करोड़ एडिशनल जो है 2021 में सरकार ने जारी किया है, जो कि जितने भी बैकलॉग्स है जो पहले नहीं दिए गए, पेन्यूरी के, मैरिज के, एजुकेशन ग्रांट्स के, उन सबको क्लियर कर दिया जाएगा, जो 320 करोड़ रुपए जो अभी ग्रांट किया गया। रक्षा राज्य मंत्री Shri Ajay Bhatt in a written reply to Shri Ramchandra Bohra and Shri Sunil Kumar Mandal. ये पूरे के पूरे जो नए जो बेनिफिट्स है वो मिलेंगे, प्लस 2018 से पहले जिन जिन लोगों ने इसके लिए अप्लाई किया था, चाहे वो मैरिज के लिए हो, पेन्यूरी के लिए हो, एजुकेशन ग्रांट्स के लिए, कई लोगों को नहीं मिला था, तो उस बैकलॉग को भी अब क्लियर कर दिया जाएगा और सभी को जो है इसका जिन जिन ने अप्लाई किया उसका बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों देख सकते हैं ये आज का इंपॉर्टेंट अपडेट 2018 से पहले के सभी पूर्व सैनिकों के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.